वेलकम टो रेमसी पत्ना रेमसी पत्ना में आपका स्वागत है आज हम लोग टूल्स मीनू के उपर वीडियो बना रहे हैं एक एक टूल का यूज करके दिखाएंगे और उसके कुछ-कुछ फंक्शन को भी समझाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग टूल्स के बा चलिए पहला टूल्स स्टाइब करना चाहते हैं तो उस करो कर सकते हैं तो आप जो भी करना चाते हैं यूज कर सकते हैं फिर इसके बाद 50 के single mark new tool इसका भी यूज कर सकते हैं अप इधर चाहूँ तो यूज कर सकते हो जहां चाहे आप उसका यूज कर सकते हैं। सैंने कर सके दिखाता हूं इधेर यूज़् कर लिए यह न souvenir यह अचाहता हूँ इसका घोने के बाद यह काइपकर नहुत कर लिए कोपी और इसके बाद हम चाहते हैं कि अवह से स्क्राइब करना यहां से स्लेक्ट कर लिया वाइड बैक्ग्राउंड है ओके कर दिया इसको मैं व्यू में जाके फिट ऑन स्क्रीन कर लेता हूं देखिए मारा फिट ओनी स्क्रीन होगी अब यहां से जेनरली हम लोग की बोर से कंट्रोल भी इसको पेस्ट किये तो देखिए इस तरह जो हमनों स्लेक्ट के थे यहां पर आ गया आप इसे कंट्रोल टी कर लो कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म हो था तो मैंने इस टूल का यूज किया और इसको मैं इंटर करके अपलाय क्या हूं तो देखिए यहां नीचे यह अपलाय हो गया है चलिए मैं इसको फिर छोटा कर ले रहा हूं अब मैं चाहरा हूं इस फोटो का स्लेक्शन दूसरे अंदाज में करूं इलिप्टिकल मार्क स्लेक्ट कर ले रहा हूं जैसे हम इसको आप चाहे तो एरो की के सहता जिसको कर सकते आगे पीशे मैंने इसको स्लेक्ट कर लिया मैं यहां से इसको कंट्रोल सी करके कोपी कर लिया या चाहाओ तो आप कंट्रोल एक्स करके कट भी कर सकते हो अब फिर मैं चाहता हूं इसको म देखिए अब एक ही फोटो है आपको अपने आवसक्तानों साथ जैसे सेलेक्शन चाहिए है आप उसके नुरूप आप अपना काम को कर सकते हैं एक नया सीट में फिर से यहां पर ओपन कर लिया अब मैं चाहरा हूं कि यह जो स्लेक्शन है मैं टूल्स के सहता से यहां पर ले मूब हो गया यह तो यहां तक हो गया अब इसके आगे चलिए मैं फिर इसको क्लोज कर दे रहा हूं अब जो मेरा ओरीजिनल फोटो है इसके ओपर मैं आपको कंट्रोल दी से देखिए इसका जो स्लेक्शन था अब इसके आगे देखे टूल यह टूल जेनरली फोटो कटिं यहां से फोटो को काटेंगे अब जैनरली हम लोग माउस का पॉइंटर को प्रेस करके रखेंग और इसको इसको स्टार्टिंग पॉइंट हो गया अब चाहो आप तो इसे दूसे मिनू एक खोल रहा है यहां पर कर दिया मेंने यहांसे प्रम चाहता है कि मेरा मैं अपना यसलैक्शन जो है यहां पर लूप करने के लिए अपके पास बहुत साड़े और सब्सक्राइऄ कर दिया चलिए मैं आंको फिर से नया लेकर आता हूं अब देखिए इसमें जो पोलीगोन लासो टूल है आप पोलीगोन लासो टूल का भी यूज कर सकते हैं यह क्लिक करके आप माउस से एक बार छोड़ दू यह स्टेट लाइन पर काम करणा आप इसकी सहता से भी काट सकते हो बस इस टूल में सिर्फ धियान यह देना कि आप आप जहांसे स्टार्टिंग पॉइंट है आपका वहां पर लाग इसको क्लिक पूइंड पॉइंट तो यहां से स्लेक्षन बनाने का काम करता था जेंडरली हम लोगों के पास यहां देखिए से लिए दो चार टूल यहां से दिये हैं लेकिन यह सिमित है आप इसे अपने हिसाब से नहीं काम कर सकते हैं लेकिन यह तूल के नुशार आप अपने हिसाब से काम कर सकते हैं यहां ने Snow किया और लोग यहांसे क्या कर रहे हैं इसको यहांसे सेट करके एकन लेके चले हम लोग अपनी आफास्ता जयसा जाहें आपको सेट करता जाएगा यह جहांसे स्टाटिंग पॉएंट था हुआ सब्सक्राइब करें इसको फोटो को कर सकते हो इसे पर सेलेक्षिन बना लिया अब डूसके सकता हूं देखिए मैंने इसको फोटो को मूफ कर दिया तो आप जितनी बारी कि से काम करोगे उतनी अच्छे आपके फोटो में फिनिसिंग आएगी ठीक है तो चलिए यह देखिए एक है मैजिक वाइन टूल यह बैक्ग्राउंड फोटो का चेंज करने के लिए होता है मान लिजे आपको इस्टीडियो में फोटो बनारे हो आप चाहते हो कि वाइट कोई फॉर्म बढ़ने में मांग रहा है या कोई वाइट बैक्ग्राउंड चाहिए होता उस समय आपको इस टूल का यूज पड़ेगा जो आप बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं यह जो टूल है यह एक कलर पर काम करता है जैसे इस पर क्ल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे chip को keyboard से प्रेस करें और मामस out करते जाये जानें जैसे जो भी हमारा हो दो स्मेय आ यहां यहां पर हो गया चले यहां पर कुछ और भी इस लेक्शन हो गया तो हम लोग इसे लूंट कर दो ने के बाद आप इसलिवर यहां से देलिर बेटन को प्रेस करेंगे वह कला गया है तो आप फिर से चाहो तो एक-ट करके कर सकते हो तो एक तो यह तरीका हो गया लेकिन आप चाहते हो कि कोई और स्लेक्ट हो तो आप उसे अपने हिसाब से भी कर सकते हो मैजिक वाइड डूले इसका यूटिलाइज करके दिखाता हूं आपको अच्छे से चले इस टूल का देखिए मैंने यहां से फोटो पेन कर लिया अब इसके बैक्ग्राउंड केमरा से तो वह फोटो में आपको ध्यान रखना है कि जो बैक्ग्राउंड कलर है उसके जो कलर है कपड़े का वह कलर से डिफरेंट कलर होना चाहिए ठीक है तभी जाके आप इस चीज़ को अपला कर सकते हो जैसे आप यह फोटो मुझे मान लिजे कि पास्पोर्ट साइज करना तो सबसे पहले मैं इस पोटो की साइज को कट्कर लेता हूं चलिए फोटो से इस्ट कर दिया और से इंटर प्रेस कर दिया आप मैं इस फोटो को जो है फिटोन सेवी करने के बाद देखिए अब इसके फोटो के बेक्ग्राउंड को नमें आपको गर आप कोई फोटो खीच रहे हो तो उसके डिफरेंट बैक्ग्राउंड वाले क्लोथ उसके पीछे आप पहले से लगा दो ताकि आपको इस टूल की जो मदद लोगे आप इससे अच्छे जल्दी से काम कर पाओ गया यह इंटरनेट पे बहुत सारा फोटो होता जो क तो इस फोटो को अपले धोने में परिशानी नहीं हो तो यहां नाइफ टूल से पहले फोटो को क्या करता स्लाइस इफेक्ट डाल दिया जाने कि फोटो को काट दिया जाता है कुछ पार्ट में काट दिया जाता है फोटो को जब इंटरनेट पे अपलोड करना होता है इस फोटो सारा अच्छे से दिखते भी इंटरनेट पे और आपका ये फोटो का रिजुलिशन भी खड़ाब नहीं होता है उस सब सिच्वेशन पर ये टूल का आप लोग यूज करते हैं तो ये टूल यूज करने के बाद जब फोटो सेफ करते हैं इसको हम लोग सेफ फोर यहा से क्या हो गया है बहुत चारे हिस्तों में यह कट गया है जब यहां पे हम अपटूलर को सेफ करेंगे तो यह हमेंaila दो इसको सेफ करने के बाद और यहां से मैंपको शेप क्लिक कर रहा हूं देखीए हें से से हो गया दोभ यह फोटो में एक नया फोल्डर था इसके उपड़ में क्लिक कर रहा हूं एक इमेज फोल्डर बन गया इसमें देखिए यह फोटो देखिए कितने साड़े running ब्रस तूल मैं यहांजे और नया फोटोग उपैन कर लिया और इसके बाद मैं इसको noon श्किन कर दिया now the money आजया कि मैं इस फोटोगों पहले कुछ ख़राप कर दे रहा हूं सेलिएлемर फोट Кुछ पहले कुछ डाग धब्बे इसमें डाल दे रहा हूं चलिए मैंने यहां पर डॉट लगा दिया यह फोटो फोरा सा मान लेजें कि इसमें मॉल है आप इसको इस तरह मान लो यहां ब्रस टूल का भी देखिए आप यूजबी समझ जाएगा ब्रस टूल ले लिए आप यहां से ब्रस कर दी लेजें जो भी लड़िया फोर ग्राउंड में स्लेक्ट होगा आपका वह पर आएगा तो चलिए फोर व्राउंड को मुलोग चेन कर देता हैं और यह ले लेता है जैनली देखें यहां से मैंने ले लिए फोटो पर मान लेजें कि बहुत सारे दाग धब्ब हैं इसको साफ करने के लिए हम दोग यूज करने चलिए हम इस फोटो को पहले बढ़ा करने साथ करना है खेले हैं एक टोल की लिक तूल से इसको मैंने हैं से स्लेक्ट कर लिया ए शुट करने के बाद इसक फीच के मैं दूसरे जगत दूंगा देखिए यह वहां से क्या हो गया कलर जो था मॉल या कलर जो भी जो खतम हो जारा तो इस तरह से हम लोग इसको खतम कर सकते हैं तो यह इस तरह से खतम हो जाएगा धियान रखना है कि जो भी इस पार्ट को कभर करना आपको प्रोपरली इसका कभर करना है ताकि यह जो कलर पे ले जाके छोड़ेंगे वही कलर यहां पे आके यहां पेस्ट हो जाड़ा ठीक है तो जिन्डली हम लोग इससे इसका साफ कर सकते हैं तो यह सब चीज़ों को धियान रखना और इस टूलों को अच्छे से बार बार यूज करते करते आप इस टूल के अच्छे से यूज कर पाओगे और दीरे दीरे आप सारे कमांड को भी सीख जाओगे चलिए यह बच्चे के यहां पे गाल पे जो आप दाग देखना है इस दाग को हटाना है तो इसमें देखिए एक जो आइकोन है हिलिंग बरस टूल का इस पर किलिक करोगे यह देखिए जस्ट लाइक एक बैंडेज है तो यह काम कैसे कड़ेगा तो हमें इसके बगल से कलर उठाना और इसके उपर डालना है तो हम लोग यह अल्ट से उठाएंगे देखिए करसर का जो सेफ था वो बदल गया अब यहां से ऐसे हम लोग उसका छोड़ देंगे फिर अब हम इसके उपर जाएंगे इसको हलका सा बैंडेज के साई में देखिए उपर चिपका दिया तो shao यहां से कलर प्रोट डिया जाता एक काम होता है और र पेंसल कलर का है देखिए पैंसलर यहां से कोई भी फोट कलर है यहां से स्लेक्ट कर ले रहे हो आप ठीक है ओकी कर दे रहे हो तो आप यहां पर ड्रॉव कर सकते हो यह पेंसिल का हो गया और यहां पर बड़ास टूल था यह पेंसिल है आप पेंसिल में इस टाइब का लिख सकते हो और इसके बाद देखिए दो तो यहां पर स्लेक्शन किया अल्ड दबाऊंगा देखिए हमारा करसर का जो सेफ था बदल गया और यहां से फिर माउस को ड्रेक करके यहां पर मैंने इसे छोड़ दिया अब जैसे ही यह मैं यहां पर नाप के उपर इसका एक करसर का पॉइंटर देखिए प्लस बन रहा है वो जहां जहां मुव करेगा यह रहा लुइआ कि यहां पर बंता चला जारा अब जिस फार्ट में लेके जाओगे उस पार्ट में यह फोटो नहां हो जाएक ना बना लिया हैं चलिए फिर इस फॉंक्षन इसको मैं यहां से रिवर्ट करके औरेंट पर लियां रहा हूं ई यहां एक औरिजिनल फोटो ले आया है अब इसके बाद देखिए इसके नीचे एक function है पैटरन स्टांफ चुल क्या होता है कि आपका फोटो जो बना है यहां पर पैटरन में बन जाता है और आप पैटरन फोटो का बना सकते हैं तो पैटरन टूल का जो हम लोगों का यह यू तो आप यहां से ड्रोब पढ़ेता पड़र्न इस पोटो में आता जाएगा आप जिस टाइब पैटर्ब चाहो तो यहां से यहां से यह सारे बना सकते हो ठीक यहां पे और इसके अब तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा आप चाहों देखिए इसके टोपी का जो कलर है आप इसमें अच्छा पैटरन फिल कर सकते हो तो एक अच्छा इसको लुग भी दे सकते हो तो आप अपने अवेसक्तानू साब पैटरन को भी यहां से बना सकते हो इसका इतना ही सब्सक्राइब के देतना ही रखेंगे दो दスト सब्सक्राओं सब्सक्राइब कर सकते हो तो आज लोग इस वीडियो में इतना ही रखेंगे दो 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10 यानि कि total 10 टूल हम लोग यहाँ पर बताएं इसके बारे में फिर next वीडियो में हम आपको ये सारे भी टूल्स के बारे में बताऊंगा इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में thank you for watching